Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. जी हाँ, आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे Government of India Department of Atomic Energy, यहाँ पे फार्मा रिगार्डिंग वैकेंसी Pharmacist की क्या कुछ नया नोटिफिकेशन है बात करेंगे इस वीडियो लेक्चर में। नेक्स्ट बात करेंगे PGI चंडीगढ़ में यहाँ पे क्लिनिकल Pharmacist की वैकेंसी, क्या नोटिफिकेशन इस वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे। और जैसा कि आप सभी जानते हैं फार्मा रिगार्डिंग जितनी भी आपकी नोटिफिकेशन अपडेट आती है, news update, vacancy update, video lecture, study regarding video, सब कुछ कवर करते हैं हम हमारे चैनल Amar Sayar Academy. और अब से आप अपनी मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जहां Pharmacist Exam की प्रिपरेशन, टेस्ट सीरीज, Study Material सब कुछ अवेलेबल है। स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं ये ऑफिशियल वेबसाइट है Government of India Department of Atomic Energy GSO की। जैसे आप रिक्वायरमेंट पे क्लिक करिएगा, पहला ही नोटिफिकेशन आप देख पा रहे हैं walk in interview for staff nurse Pharmacist, अलग अलग वैकेंसियां। जैसे आप PDF पे क्लिक करेंगे, ये PDF का नोटिफिकेशन आपके सामने खुला हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये वैकेंसी भारत सरकार परमाणु ऊर्जा विभाग की तरफ से है ना, कलपक्कम तमिलनाडु में आपके रहने वाली है ना। किस स्टेट में? तमिलनाडु स्टेट में जो है वो रहने वाली है। यहाँ पे नर्स की, स्टाफ नर्स की, Pharmacist की वैकेंसी है नंबर तीन पे। हम बात करते हैं फार्मा रिगार्डिंग वैकेंसी के बारे में, तो टोटल आपकी जो है पोजीशन पांच रहने वाली है, पांच पोस्ट रहने वाली है, जिसमें कि ten plus two D pharma diploma in pharmacy और तीन साल, सॉरी तीन महीने की ट्रेनिंग जो है वो आपकी रहने वाली, जो कि हर एक डी फार्मा के पास रहती है। और आप एक रजिस्टर्ड Pharmacist होने चाहिए। सर कहाँ से? तो कोई भी सेंट्रल या फिर स्टेट फार्मेसी काउंसिल से आप एक रजिस्टर्ड Pharmacist है, आपने डी फार्म किया हुआ है, then you are eligible for this post. छियालीस हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी है, प्लस एच आर ए आपका रहने वाला है। एज लिमिट फिफ्टी ईयर है और इसका डेट ऑफ इंटरव्यू आपका ग्यारह छः दो हज़ार चौबीस को रहने वाला है। सर इंटरव्यू कहाँ और कहाँ होगा? तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया कलपक्कम में, यहाँ पे चेन्नई में आपका जो इंटरव्यू रहने वाला है। इसकी लास्ट डेट तीस पाँच दो हज़ार चौबीस रहने वाली है और जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पहले आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के बाद में अगर आप शॉर्ट लिस्ट होते हैं तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा। अप्लाई कैसे करना है, तो कुछ नहीं, देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये एक PDF जो है, है ना, ये नोटिफिकेशन एप्लीकेशन फॉर्म आप देख पा रहे हैं। जैसे क्लिक करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने खुला हुआ नजर आ जाएगा। इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको भर के इस ईमेल एड्रेस पे भेज देना है। जैसा कि आप यहाँ पे प्रोसेस देख पा रहे हैं, प्रॉपर वे में आपको एक्सेल खुलेगी, किस हिसाब से आपको इसको क्लिक करना है, फॉर्म भरना है, फिर आपको यहाँ पे भेज देना है। अगर आपकी एप्लीकेशन फॉर्म इनकम्प्लीट है तो आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा। जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है, पांच पोस्टें हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की है ये, तो कोई भी स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पे रहने वाली नहीं है। बस आप एक रजिस्टर्ड Pharmacist होने चाहिए, डी फार्मा, ठीक है जी। नेक्स्ट टू नेक्स्ट बात करते हैं सर PGI चंडीगढ़ में यहाँ पे प्रोजेक्ट रिगार्डिंग वैकेंसी है फॉर क्लिनिकल Pharmacist की। जैसे ही आप रिक्वायरमेंट पे क्लिक करेगा, फोर्थ नंबर पे आप देख पा रहे हैं आईसीएमआर का एक प्रोजेक्ट है जिसमें कि काफ़ी वेरियस स्टाफ नर्स वगैरह की वैकेंसी है और हमारी फार्मासिस्ट की वैकेंसी है जिसका नाम है क्लिनिकल फार्मासिस्ट, है ना। अब क्लिनिकल फार्मासिस्ट का नाम है तो जी हाँ, यहाँ पे देखिए बी फार्मा प्लस तीन साल का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं या फिर एम फार्मा कैंडिडेट को प्रेफरेंस दी जाएगी। Next to next sir experience किस चीज़ का मांग रहे हैं, तो जी हाँ, जिनको क्लिनिकल स्टडी या रिसर्च में एक्सपीरियंस है तो डिजायरेबल हो, बाकी फ्रेशर भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जिसको एक्सपीरियंस होगा उसको लिया जाएगा क्योंकि डिजायरेबल में क्वालिफिकेशन में एक्सपीरियंस लिखा हुआ है। थर्टी फाइव ईयर एज लिमिट है और जैसे जो भी आपकी सैलरी रहेगी आई एज पर आई सी एम आर के हिसाब से रहेगी। छः जून इसकी लास्ट डेट जो है वो रहने वाली है। ठीक है जी, कैसे कुछ अप्लाई करना है यहाँ पे सब कुछ मेंशन है एप्लीकेशन फॉर्म के थ्रू। ये दोनों पोस्ट जो है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आपकी रहने वाली है। नेक्स्ट टू नेक्स्ट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो भी स्टूडेंट Pharmacist Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे one of the best study material available है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट ज्वाइन कर सकते हैं। ये Study Material जिसमें आपको बुक, पुराने पेपर सब कुछ मिल जाएगा और ये जो है आपको हेल्पफुल रहेगा आने वाली सभी Pharmacist Exam प्रिपरेशन के लिए, चाहे वो रेलवे हो, डीएसएसबी, एम्स वगैरह, ओएसएस, सभी में आपको हेल्पफुल रहने वाला है। और भी काफ़ी सारी रनिंग में वैकेंसी चल रही है, आप स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ से आप चेक कर पाएंगे जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है, जैसे कि एम्स में आई थी अभी रिसेंटली आप देखेंगे जो बड़ी वैकेंसी है वो इंडियन एयरफोर्स में फार्मासिस्ट की वैकेंसी जो है वो रहने वाली है, जो कि यहाँ पे नोटिफिकेशन रनिंग में है। चलिए मित्रों, कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ऐसे ही pharma regarding news update, vacancy update, video lecture, study regarding video के लिए।